हेलो दोस्तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आपको अपने सिर्फ अधार कार्ट से पता कर सकते हैं कि आपका बैंक एकांट चालू है या बंध है तो दोस्तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में दोस्तों साबसे पहले आपको अपने Chrome Browser open कर लेना होता है और उसके बाद दोस्तों आपको Search Bar में आकर लीक कर सर्च करना है U-I-D-A-I दोस्तों लीक कर आपको सर्च कर देना है इसके बाद दोस्तों आपको First में जो Link सो कर रहा है यह Official Government का Link है तो दोस्तों आपको इस पर टाइब कर लेना होता है इसके बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ आना है तो आपको यहाँ पर Third Number पर अधार Services का Link दिखेगा तो आपको इस पर फिर से टाइब कर लेना होता है इसके बाद दोस्तो आपको नीचे की तरफ आना है और दोस्तो आपको यहाँ पर मिलेगा अधार लिंकिंग स्टेटोस तो दोस्तो आपको यहाँ पर आखर फिर से टैब कर लेना होता है इसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पर दिखेगा अधार नमबर डालने को तो दोस्तो आपको यहाँ पर अपना अधार नमबर डाल लेना है मैं आपको यहाँ पर बताता हूं डाल कर दिखाता हूं दोस्तो और उसके बाद दोस्तो अधार नमबर डाल लेने के बाद दोस्तो हमें यहाँ पर क्याप्चा फिल करना होता है जैसे कि हम यहां पर आपको क्याप्चा फिल करके दिखा देते हैं दोस्तों इसके बाद हमें यहां पर सेंट ओटीपी पे क्लिक कर देना होता है जैसे हम यहां पर सेंट ओटीपी क्लिक कर देते हैं और इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर हैं आधार नमबर का 4-digit देखने को मिल जाएगा और यहाँप दोस्तों बैंक लिंगिंग इस्ट सेटस न lata आप एक्लिब दिखा लेब दोस्तों यानि कि हमारा एककाउंट चालू है दोस्तो इसके बाद आपको यहां पर देख सकते हैं कि bank linking date यानि 6127 को यह link हुआ था bank से अधार number और इसके बाद दोस्तो आप यहां पर bank का नाम भी देख सकते हैं तो दोस्तो आई होप की वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा और पसंद आया होगा तो दोस्तो और भी ऐसे यूश्फूल वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकोन पतबाए थैंक्स फार वाचिंग इस वीडियो